नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में science के इम्पोर्टेंट प्रश्नों का टेस्ट लगाएँगे। दोस्तों, ये सारे प्रश्न हमारे तरंग और sound से रिलेटेड हैं जो परीक्षाओं में अक्सर बार-बार पूछे जाते हैं। यहाँ पर देखिए, पहला प्रश्न लिखा हुआ है, तरंग अनुदैर्ध्य कही जाती है यदि माध्यम के कणों के कंपन की दिशा और तरंग के गमन की दिशा कैसी होनी चाहिए, परस्पर लंबवत हो। अगर लंबवत होता है तो वह हमारी तरंग कौन सी होती है, अनुप्रस्थ तरंग होती है। कौन सी होती है, अनुप्रस्थ होती है। इसलिए ये पहला ऑप्शन नहीं हो सकता है, 45 डिग्री वाला भी नहीं हो सकता, 60 डिग्री वाला। एक हो, एक हो मतलब यही हमारा सही आंसर होगा। यानी जब हमारे कंपन की जो दिशा होगी तरंग की दिशा के अगर समान है, एक ही दिशा में है, तभी हमारा कौन सा होता है, अनुदैर्ध्य तरंग होता है। ठीक है ना दोस्तों, समझ गए होंगे। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए अगला प्रश्न लिखा हुआ है, मनुष्य की श्रव्यता सीमा कितनी होती है। यहाँ पर देखिए, जो मनुष्य की श्रव्यता सीमा जिनको हम सुन सकते हैं, हमारे जो कान सुन सकते हैं, जितनी फ्रिक्वेंसी, वो रेंज हमारी कितनी होती है, वो होती है हमारी 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज। कभी-कभी दोस्तों यहाँ पर 20 किलो हर्ट्ज लिख देते हैं, तो आप कभी कंफ्यूज मत रहिएगा, क्योंकि देखिए 1 किलो हर्ट्ज में हमारे कितने होते हैं, 1000 हर्ट्ज होते हैं। और जब बीस हज़ार, बीस किलो हर्ट्ज को हर्ट्ज में निकालेंगे तो 1000 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 20,000 हर्ट्ज आ जाएगा। तो इस तरीके से 20 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज बोलिए या 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक, तो दोनों ही बातें एक ही हैं। तो इसका कौन सा होता है, ये वाला पहला ऑप्शन हो गया। आगे बढ़ते हैं, सेकंड प्रश्न देखिए, अवश्रव्य तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है। अव का मतलब होता है नीचे, यानी श्रव्य से नीचे। श्रव्य तो हमारी 20 से लेकर 20,000 हर्ट्ज के बीच में होती है, यानी अवश्रव्य यानी 20 से पहले, यानी इसको हम कह सकते हैं 20 हर्ट्ज से नीच कम, यानी 20 हर्ट्ज से जो कम होती हैं जिनको हम नहीं सुन सकते हैं, ठीक है ना, वहाँ पर क्या होता है, अवश्रव्य तरंगें होती हैं जिन्हें हम नहीं सुन सकते हैं। कभी-कभी देखा होगा जब डॉक्टर जो होते हैं, हृदय की जो हमारी हृदय से जो Wave निकलती है वो कैसी होती है, अवश्रव्य होती है, और इनको सुनने के लिए स्टेथोस्कोप जो इंस्ट्रूमेंट होता है उसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। चलिए समझ गए होंगे, पहला इसका ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं पराश्रव्य तरंगों के। पराश्रव्य जिनको हमारे कान नहीं सुन सकते हैं, मतलब पराश्रव्य यानी बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंसी होती है, यानी इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर हमारा कौन सा होगा, चौथा होगा, 20,000 हर्ट्ज से अधिक या 20 किलो हर्ट्ज से अधिक। ऐसी तरंगों को सिर्फ चमगादड़ हो गए, कुत्ता बिल्ली, इस तरीके के जीव होते हैं, सुन सकते हैं। चमगादड़ जो है 20,000 की फ्रिक्वेंसी सुन भी सकता है, 20,000 की अस्सी फ्रिक्वेंसी क्या करता है, जनरेट भी करता है, ये भी याद रखिएगा। तो इसका सही आंसर हमारा क्या होगा, ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा, डी। अगला प्रश्न देखते हैं, यहाँ पर देखिए दोस्तों, सारे प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं इसी टाइप से। ध्वनि तरंगों की प्रकृति कैसी होती है? ध्वनि तरंगों की जो प्रकृति होती है हमारी कैसी होती है? अनुदैर्ध्य होती है। कैसी होती है? अनुदैर्ध्य। अब देखिए यहाँ पर याद रखिएगा, बहुत कंफ्यूजन होता है। ध्वनि तरंगों की प्रकृति अनुदैर्ध्य होती है। अगर हम बात करते हैं प्रकाश तरंगे, प्रकाश तरंगों की अगर बात करते हैं, प्रकाश तरंगों, ठीक है ना, तो प्रकाश तरंगें हमारी कैसी होती हैं? अनुप्रस्थ होती हैं। कैसी होती हैं? अनुप्रस्थ। यहाँ पर देखिए प्राय ना, तो इसका मतलब प्रा से प्रकाश, जब भी प्रकाश की तरंगें बात करेगा तो हमारा अनुप्रस्थ तरंग होगा। यहाँ पर देखिए अनुदैर्ध्य आधा आधा आ रहा है ना, तो यहाँ पर ध्वनि में भी आधा आधा आ रहा है। इसका मतलब जब ध्वनि तरंगों की प्रकृति की बात कहेगा तो अनुदैर्ध्य, अगर प्रकाश तरंगों की बात करता है तो अनुप्रस्थ तरंगें होती है। अनुप्रस्थ तरंगें क्या होती है? तरंग दिशा के क्या होता है? लंबवत चलती है। चलिए आगे समझते हैं आगे इसका आंसर क्या होगा, इसका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, तीसरा हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है ध्वनि तरंगे किसके कारण प्रतिध्वनि यानी इको उत्पन्न करती हैं। दोस्तों यहाँ पर मान लीजिए सरफेस ध्वनि तरंग ऐसे टकरा के जाती है, तभी हमारा क्या होता है, इको यानी प्रतिध्वनि उत्पन्न होता है। और इसकी डिस्टेंस कितनी होनी चाहिए, सत्रह मीटर की डिस्टेंस होनी चाहिए, तभी हमें प्रतिध्वनि उत्पन्न मतलब सुनाई देती है। तो इस प्रश्न का आंसर क्या होगा, टकरा के वापस जाना यानी कौन सा होता है, परावर्तन, यानी इसका जो ऑप्शन हमारा सही होगा तीसरा सही होगा, परावर्तन की वजह से होता है। आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए लिखा है सोनार। सोनार क्या होता है, अधिकांशतः प्रयोग में लाया जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए इसका प्रयोग कहाँ पर किया जाता है, नौ संचालकों द्वारा। जैसे मान लीजिए जमीन समुद्र के अंदर कोई चीज़ ढूंढना है या कोई चीज़ पता करना है, ठीक है ना, जहाँ पर भी समुद्र के नीचे गहराई से रिलेटेड अगर कोई भी चीज़ की अगर बात होती है तो वहाँ पर किसका प्रयोग किया जाता है, सोनार का प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। किसका प्रयोग किया जाता है, सोनार का प्रयोग किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए अगला प्रश्न लिखा हुआ है, किसी ध्वनि स्रोत की आवृत्ति में होने वाले उतार चढ़ाव को क्या कहते हैं, डॉपलर इफेक्ट यानी डॉपलर प्रभाव कहते हैं। इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा यानी बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं आगे। यहाँ पर लिखा हुआ है, पास आती हुई रेलगाड़ी की सीटी की आवृत्ति या तीक्ष्णता बढ़ती जाती है, ऐसा किस परिघटना के कारण होता है। यहाँ पर भी देखिए प्रश्न पूछा गया, ये भी हमारा डॉपलर प्रभाव के आधार पे होता है, डॉपलर प्रभाव से रिलेटेड है। अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है डेसिबल इकाई का प्रयोग किसके लिए किया जाता है, डेसिबल के लिए। ध्वनि की तीव्रता को नापने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, डेसिबल का प्रयोग करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए लिखा हुआ है, चंद्रमा के धरातल पर दो व्यक्ति एक दूसरे की बात नहीं सुन सकते। क्यों नहीं सुन सकते? क्योंकि सभी लोग जानते हैं चंद्रमा पे वायुमंडल ही नहीं है तो कहाँ से सुनाई देगा। वायुमंडल जहाँ होगा वहीं पर हम बातें सुन सकते हैं, अदरवाइज नहीं सुन पाएंगे। यानी इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दूसरा। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए, यदि सितार और बांसुरी पर एक ही स्वर बजाया जाए तो उनसे उत्पन्न ध्वनि का भेद निम्नलिखित में अंतर के कारण किया जा सकता है। तो इसका जो सही आंसर होगा केवल ध्वनि गुणता के आधार पर, केवल ध्वनि गुणता के अंतर से ही हम क्या कर सकते हैं, भेद बता सकते हैं। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला देखते हैं।
यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है ध्वनि तरंगे हैं। अब यहाँ पर देखिए ये प्रश्न पूछा गया है आरआरबी चेन्नई में, बहुत ही कंफ्यूजन भरा प्रश्न है। अब यहाँ पर देखिए ध्वनि तरंगे होती हैं, अभी हमने बताया था ध्वनि तरंगे अनुदैर्ध्य तरंगे होती हैं, और अनुदैर्ध्य तरंगे हमारी कैसी होती हैं, तरंग संचरण की दिशा की ही चलती हैं समांतर। जैसे जैसे तरंग संचरण की दिशा होती है उसी प्रकार हमारी क्या चलती है, अनुदैर्ध्य तरंगे चलती हैं। लेकिन यहाँ पर देखिए तिर्यक तो होता ही नहीं है, आंशिक लंबवत ये भी नहीं होगा, कभी कभी लंबवत ये भी नहीं होगा। अब यहाँ पर देखिए लंबवत, लंबवत तो कहेंगे सर जी तो अनुप्रस्थ तरंगे होती हैं। अनुप्रस्थ तरंगे कैसी होती हैं, तरंग संचरण की दिशा के क्या होती हैं, लंबवत होती हैं, माध्यम के जो कण होते हैं, ठीक है ना। तो लंबवत के केस में अनुप्रस्थ होना चाहिए यहाँ पर ध्वनि। अब यहाँ पर देखिए ध्वनि तरंगे एक प्रकार से हमारी यांत्रिक तरंगे होती है, यांत्रिक तरंगे भी हमारी एक प्रकार से क्या है, ध्वनि तरंगे होती हैं, जिसमें हमें माध्यम की आवश्यकता पड़ती है वो हमारी क्या होती है, यांत्रिक तरंगे होती हैं। जिनमें हमें माध्यम की आवश्यकता नहीं पड़ती है वो हमारी कैसी होती हैं, विद्युत चुंबकीय तरंगे होती हैं। विद्युत चुंबकीय तरंगों के अंतर्गत प्रकाश तरंगे भी आता है, प्रकाश तरंगों के लिए कोई भी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। तो इसके अकॉर्डिंग हम आंसर कौन सा देंगे, लंबवत हमें देना पड़ेगा। कंफ्यूजन भरा क्वेश्चन है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए वायु में ध्वनि की चाल 332 मीटर पर सेकंड होती है। यदि दाब बढ़ाकर दुगना कर दिया जाता है तो ध्वनि की चाल कितनी होगी? ध्वनि की चाल पर दाब का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है, चाहे दाब को दुगना करो, तिगुना करो, चार गुना करो, चाल वही रहेगी। यानी इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दूसरा ही रहेगा, 332 मीटर पर सेकेंड। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है ध्वनि की चाल अधिकतम किसमें होती है? सबसे ज्यादा ध्वनि की चाल किसमें होती है? इस्पात में होती है। इस्पात यानी ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है 100 डेसिबल का शोर स्तर निम्न में से किसके संगत होगा? पहला ऑप्शन ठीक सुनी जा सकने वाली ध्वनि, बिल्कुल नहीं हो सकता है क्योंकि 100 डेसिबल आप समझ ही रहे हैं काफी ज्यादा होता है। साधारण वार्तालाप ये भी नहीं होगा, गली के शोरगुल ये भी नहीं होगा, किसी मशीन की दुकान दुकान से आने वाला शोरगुल, यानी यही इसका हमारा क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा। मशीन वगैरह में काफी शोर होता है, नॉइज होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये भी देखिए प्रश्न बहुत ही कंफ्यूजन भरा हुआ है। शांत जलाशय में पत्थर फेंकने से उत्पन्न तरंगें हमारी कौन सी होती है? यहाँ पर देखिए इसका जो सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर दूसरा, यानी अनुप्रस्थ तरंगें होंगी। अनुप्रस्थ तरंगें कैसी होती है? जब भी आप कोई पत्थर फेंकेंगे, ठीक है ना, तो पत्थर जैसे समुद्र के अंदर या पानी के अंदर जाएगा तो वहाँ पर जो तरंगे होती है माध्यम गण तरंग दिशा के क्या होती है, लंबवत कंपन करती हैं, ठीक है ना, विक्षोभ उत्पन्न हो जाता है। माध्यम कण तो अपनी जगह रहते हैं लेकिन एक दूसरे को ठोकर देते रहते हैं। आप पढ़े होंगे पूरा अच्छे से अनुप्रस्थ, कहीं कहीं इसका अनुप्रस्थ अनुदैर्ध्य भी लिखा हुआ है दोनों, तो इसका अनुप्रस्थ होगा। अनुदैर्ध्य जो होता है वो सतह पे होता है, ठीक है ना, लेकिन इस प्रश्न में जब भी पूछा जाता है तो उसका सही आंसर अनुप्रस्थ ही लगाया जाता है, वही ऑप्शन हमारा सही होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, दो कण समान कला में कहे जाते हैं यदि उनका विस्थापन, ठीक है ना, पहला ऑप्शन विस्थापन समान गति की दिशा में विपरीत हो, बिल्कुल नहीं होगा। एक का विस्थापन शून्य, दूसरे का विस्थापन महत्तम हो, बिल्कुल नहीं होगा। तीसरा ऑप्शन लिखा हुआ है उनके विस्थापन और गति की दिशाएँ समान हो, यही हमारा सही होगा, ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है तरंग दैर्ध्य होता है, तरंग दैर्ध्य क्या होता है, दो लगातार शीर्षों या गर्तों के बीच की दूरी, यही वाला हमारा होता है। अब देखिए शीर्ष गर्त क्या होता है, जैसे मान लीजिए तरंग है हमारी, ये क्या है, तरंग है, इस तरीके से मान लीजिए, तो ये जो ऊपर का भाग होता है ये क्या होता है, शीर्ष होता है, ठीक है, नीचे का भाग क्या होता है, ये गर्त होता है। तो देखिए शीर्ष लिखा हुआ दो लगातार शीर्ष, शीर्ष ले लो यहाँ पे, तो ये जो डिस्टेंस होती है यही हमारा क्या होता है, तरंग दैर्ध्य होता है। क्या होता है ये, तरंग दैर्ध्य, या गर्तों के बीच के अगर डिस्टेंस लेना है तो ये भी हमारा हो जाएगा। तो इसका मतलब दो लगातार शीर्षों या गर्तों के बीच की दूरी हमारी क्या होती है, तरंग दैर्ध्य होती है। चलिए ऑप्शन नंबर पहला होगा। जब ध्वनि तरंगें वायु में पानी में जाती हैं तो क्या स्थिर रहता है, क्या स्थिर रहता है, फ्रिक्वेंसी स्थिर रहती है हमेशा। क्या स्थिर रहती है, फ्रिक्वेंसी, ऑप्शन नंबर दूसरा हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ निम्न में से अनुदैर्ध्य तरंग कौन सी है। अनुदैर्ध्य तरंग देखिए ध्वनि तरंगें अनुदैर्ध्य होती हैं, बिल्कुल सही बात है। तनी हुई डोरी पर तरंग, ये भी हमारा अनुदैर्ध्य में आता है, यानी इसका जो ऑप्शन होगा डी नंबर होगा, ए और बी। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ किसी गैस में ध्वनि का वेग जो होता है किसके समानुपाती होता है, इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर पहला, रुडोस में प्रत्यास्थता के वर्गमूल के क्या होता है, समानुपाती होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, पहला प्रश्न देखिए लिखा हुआ सुपरसोनिक जहाज उड़ते हैं। दोस्तों सुपरसोनिक जहाज की अगर हम बात करते हैं तो हमेशा वो ध्वनि की जो चाल हमारी होती है कितनी होती है, 332 मीटर पर सेकेंड, इससे हमेशा अधिक अधिक के स्पीड से ही हमारे सुपरसोनिक क्या होते हैं, जहाज उड़ते हैं। इसका सही आंसर क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा। आगे बढ़ते हैं, भिन्न पदार्थों के दो समरूप तार समान तनाव द्वारा खींचे जाते हैं, दोनों तारों में अनुप्रस्थ तरंगों का वेग कितना होगा। अब यहाँ पर देखिए भिन्न पदार्थ के समरूप तार हैं तो इसका मतलब अनुप्रस्थ तरंगों का वेग भी हमारा क्या होगा, भिन्न होगा, यानी ऑप्शन नंबर कौन सही होगा, दूसरा सही हो जाएगा, बी नंबर। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए अभी बताया था प्रतिध्वनि यानी परावर्तन वाला केस बताया था जब टकराती है। अब डिस्टेंस पूछ लिया कितनी दूरी होनी चाहिए, अभी बताया था सत्रह मीटर की डिस्टेंस पे होगा तभी हमारा इको क्या होता है, जनरेट होता है। चलिए ये भी समझ गए होंगे। अगला प्रश्न देखते हैं, तरंग के निम्नलिखित गुणों में से एक जो दूसरे पर निर्भर नहीं करता है, क्या निर्भर नहीं करता है, एम्पलीट्यूड। एम्पलीट्यूड निर्भर नहीं करता है, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है ध्वनि तरंगों की प्रकृति कैसी होती है। अब यहाँ पर ध्वनि वर्ड लगा हुआ है, अभी रिपीटेड प्रश्न अभी इसके पहले कराया था, इसका ऑप्शन होगा अनुदैर्ध्य तरंगे। विद्युत चुंबकीय तरंगे हो नहीं सकती हैं, अनुप्रस्थ हो नहीं सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए ये भी रिपीटेड प्रश्न है, यदि सितार और बांसुरी पर एक ही स्वर बजाया जाता है तो उत्पन्न ध्वनि का भेद निम्नलिखित में से किसके अंतर के अंत कारण किया जा सकता है। तो ये इसका भी हमने बताया था, कौन सा ऑप्शन होगा इसका, पहला वाला होगा केवल ध्वनि प्रबलता के आधार पर अंतर हम बता सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ निम्नलिखित में से कौन सी तरंग विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है। विद्युत चुंबकीय तरंग हमारी एक्स, एक्स किरण है, प्रकाश, ये सभी हमारी विद्युत चुंबकीय होती हैं, इसका कौन सा नहीं है, यानी ऑप्शन नंबर हमारा सही होगा बी, पराश्रव्य तरंगे हमारी विद्युत चुंबकीय तरंगे नहीं होती हैं। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ निम्न में से किन तरंगों की आवृत्ति सबसे कम होती है। सबसे कम आवृत्ति की अगर हम बात करते हैं तो रेडियो तरंगों की होती है। अगर दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तरंग दैर्ध्य की, यहाँ पर फ्रिक्वेंसी कम होती है, लेकिन अगर हम बात करते हैं तरंग दैर्ध्य, तरंग दैर्ध्य की अगर हम बात करते हैं अधिक, अगर तरंग दैर्ध्य अधिक की बात करते हैं तो कौन सा होगा, रेडियो तरंगे होती है, रेडियो तरंगे, ठीक है ना। रेडियो तरंगे हमारी क्या होती हैं, सबसे अधिक होती है। अगर हम बात करते हैं फ्रिक्वेंसी, फ्रिक्वेंसी सबसे कम किसकी होती है, रेडियो तरंगों की होती है। और इसकी क्या होती है, तरंग दैर्ध्य क्या होती है, तरंग दैर्ध्य इसकी कम होती है, तरंग दैर्ध्य इसकी कम होती है। और रेडियो तरंगों की क्या होती है, फ्रिक्वेंसी उल्टा होता है, याद रखिएगा। फ्रिक्वेंसी और ये जो वेवलेंथ होता है इन दोनों में क्या होता है, उल्टा होता है, ठीक है ना। तो समझ गए होंगे, फ्रिक्वेंसी सबसे कम रेडियो तरंगों की होती है, तरंग दैर्ध्य अधिक की बात करेंगे रेडियो तरंगों की होती है। गामा तरंगों की क्या होती है, फ्रिक्वेंसी जो होती है सबसे अधिक होती है। और अगर तरंग दैर्ध्य की बात करेंगे ना तो सबसे कम होती है, कम होती है। तो पूछा क्या गया था, आवृत्ति पूछा गया, तो ऑप्शन नंबर तीसरा इसका हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए चंद्रमा के धरातल पर दो व्यक्ति एक दूसरे की बात नहीं सुन सकते, क्योंकि अभी बताया था रिपीटेड प्रश्न है, चंद्रमा पर क्या होगा, वायुमंडल नहीं होगा, इसी वजह से नहीं सुन सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। चलिए दोस्तों यहीं तक है। तो दोस्तों अगर ये सेशन अगर आपको अच्छा लगा हो, क्वेश्चन भी ठीक ठाक लगे हों, समझ में आया हो, तो इसको वीडियो को लाइक शेयर भी कर दीजिए और दोस्तों को भी भेजिए। वीडियो देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद।